Hello friends, welcome to my channel. Guys, स्वागत है आप लोगों का मेरे इस चैनल में। जैसे कि आप देख रहे हो स्क्रीन पे ola electric के ipo के बारे में आज की वीडियो है। कई बहुत सारे आज के रिगार्डिंग आप कह सकते हो ओला के लिए सुनने को मिल रहा होगा कि ipo आ रहा है, ये ये हो रहा है, टेन पॉइंट्स ये हैं रिस्क रिवॉर्ड के, सात हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपये जुटाए जा रहे हैं। तो इसलिए मैं उसी पर आज की वीडियो लेकर आई हूँ। ऑल ओवर अगर देखा जाए तो जैसे कि देश की पहली बार मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल वाली कंपनी अपना ipo लाने के लिए उसने पेपर जमा करा दिए ola electric ने। ये बात मैंने पहले भी बताई थी आप लोगों को कि पेपर तैयार कर रही है वो। ये कंपनी भविष्य अग्रवाल की भाविश अग्रवाल की ola electric है एंड ये कंपनी भारत की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक व्हीकल मेकर है, ठीक है, E V maker, electric vehicle maker है। एंड गाइस इसकी जो वैल्यूएशन है सितंबर दो हज़ार तेईस में करीब अगर देखा जाए तो पाँच पॉइंट चार अरब डॉलर की आंकी गई थी। एंड इसके बड़े निवेशकों में जापान का सॉफ्ट बैंक और सिंगापुर की टी मास्क टी मास्क शामिल है। एंड कंपनी की ओर से मार्केट रेगुलेटर सेबी को जमा किए गए ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्ट्स में मतलब डी आर एच पी में यह जिक्र तो नहीं है कि ipo कब आएगा, प्राइस बैंड क्या होगा, लेकिन कई अन्य डिटेल्स की जानकारी दी गई है। तो ये सबसे पहले मैं आपको ये नज़र डलवा दूँ कितना अमाउंट जुटाने की तैयारी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ola electric का बाईस दिसंबर को अपने ipo के लिए वो सेबी को पेपर जमा करा देगा, कहाँ, डी आर एच पी में, ठीक है। एंड इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाने वाली कंपनी इससे पहले ये बीस दिसंबर तक D R H P file करने वाली थी, लेकिन अब थोड़ा सा डिले हो गया तो बाईस दिसंबर को फाइल करना है इसको। तो ये कंपनी का इरादा है कि इस ipo के जरिए वो सात हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए जुटाने का। कैसे इसमें नए शेयरों के जरिए पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच सौ करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे, जबकि ऑफर फॉर सेल के माध्यम से सत्रह सौ पचास करोड़ रुपए के शेयरों की बिक्री की जाएगी। ऑफर फॉर सेल में सॉफ्ट बैंक है, टेमा टेमासेक है एंड टाइगर ग्लोबल है, भाविश अग्रवाल हिस्सा लेंगे, ठीक है। इसके अलावा अल्फा वेव है, Techni capital and matrix partners जैसी इकाइयाँ भी ऑफर फॉर सेल में भागीदार करेंगी। कैसे इस ipo के बाद भी कंपनी का वैल्यूएशन पिछले फंडिंग के समय के वैल्यूएशन से काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। एंड कंपनी इस ipo से हासिल रकम का इस्तेमाल इलेक्ट्रिक व्हीकल पोर्टफोलियो बनाने बढ़ाने एंड गीगा फैक्ट्री और सेल्स में करेगी, ठीक है गाइस। एंड साथ ही मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि नवंबर दो हज़ार तेईस में कंपनी ने रिकॉर्ड तीस हज़ार यूनिट की बिक्री की है और उसका मार्केट शेयर बढ़कर पैंतीस परसेंट हो गया है। कि दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च के बाद से ही कंपनी थ्री लाख गाड़ियों से भी ज़्यादा बेच चुकी है, मतलब तीन लाख से भी ज़्यादा गाड़ियाँ बिक चुकी हैं। एंड दिसंबर में कंपनी ने nine thousand eight hundred forty one e scooter की बिक्री की है, जबकि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस तक इसकी sales one point eight crore एट करोड़ मतलब वन पॉइंट एट आप लगा लो गाड़ियों तक पहुंच गई है। ठीक है गाइस, मैं आप लोगों को बता दूं कि फाइनेंशियल दो हज़ार तेईस में कंपनी का रेवेन्यू बढ़कर two thousand six hundred thirty point ninety three crore रुपये हो गया, जबकि फाइनेंशियल दो हज़ार बाईस में ये तीन सौ तिहत्तर पॉइंट फोर्टी टू करोड़ रुपये था। ठीक है गाइस, अब बात करते हैं कुछ इसका रिस्क रिवॉर्ड फैक्टर की। जैसे कि मैंने आपको बताया सात हज़ार दो सौ पचास रुपये जुटाने का है। एंड गाइस देखिए किस तरह होगा इश्यू, अगर बात आती है तो ये निकल कर आता है कि जो ola electric है ना, ipo में नए शेयरों को जारी कर किए जाने के साथ साथ ऑफर फॉर सेल भी रखेगी रखेगी मतलब कि आप कह सकते हो ऑफर फॉर सेल भी कर सकेंगे लोग। गाइस नए शेयरों को जारी कर पचपन सौ करोड़ रुपये जुटाए जाएंगे, जबकि ऑफर फॉर सेल के माध्यम से सत्रह सौ पचास करोड़ रुपये जुटाने की बात हो रही है, शेयरों की बिक्री की जाएगी। एंड डी आर एच पी की डिटेल्स के अनुसार ऑफर फॉर सेल में टेन रुपीज़ का फेस वैल्यू रखा गया है। एंड गाइज अगर देखा जाए तो लाइक आप कह सकते हो ninety five point one nine one point two slash one ninety five equity शेयरों की पेशकश की जाएगी। ठीक है, फिगर मैं फिर लिख देती हूँ, ninety five comma one nine one comma one nine five के इक्विटी शेयर की पेशकश की जाएगी। मतलब आप लगा सकते हो कि इसे हम मोटा मोटी आप लोगों को बताऊँ तो नौ करोड़ इक्यावन लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ पचानवे इक्विटी शेयरों की पेशकश की जाएगी। पहले मैं फिगर लिख रही थी कि सोचा कि ऐसे ही आप समझ जाओगे, लेकिन फिर भी मैंने आपको बताया कि ये नौ करोड़ शेयरों की इक्विटी शेयरों की पेशकश की जाएगी। ठीक है गाइस, देखिए ऑफर फॉर सेल में ola electric के फाउंडर जो भावेश अग्रवाल हैं उनकी ओर से लगभग four point seventy four crore रुपए के शेयरों की बिक्री के लिए रखा जाए, मतलब उनको रखा गया है। एंड सॉफ्ट बैंक आप कह सकते हो soft bank two point thirty nine crore रुपए की बिक्री के लिए रहेगा। एंड इसके अलावा टेमासेक हो गया, टाइगर ग्लोबल हो गया, अल्फा वेब हो गया, Techne private ventures, X V Matrix partners India investments and Indus trust, कहा वे venture, Alpine Alpine opportunity fund, D I G investment net fund and MacRitchie investment S V F, second ostrich जैसा ola electric के मौजूदा निवेशक भी ऑफर फॉर सेल के शेयरों के लिए मतलब रखे जाएंगे बिक्री के लिए। आपको मैंने बड़े बड़े नाम बता दिया ऑफर फॉर सेल में कौन कौन शेयर बेचेगा। ठीक है गाइस, अब बात आती है कि ipo का पैसा कहाँ इस्तेमाल होगा। देखिए twelve hundred Twelve hundred twenty six point four crore रुपए ओला सेल टेक्नोलॉजी की गीगा फैक्ट्री प्रोजेक्ट के लिए खर्च होंगे। ठीक है, अगर मैं वहीं बात करूँ सोलह सौ करोड़ रुपए की तो वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे खर्च होंगे। गाइस तीन सौ पचास करोड़ रुपए ऑर्गेनिक ग्रोथ एंड जितने भी कॉर्पोरेट पर्पस हैं उस पर खर्च होंगे। ठीक है, फिर बात आती है आठ सौ करोड़ की, जो लास्ट अमाउंट बचता है उसका इस्तेमाल ola electric टेक्नोलॉजी के खर्च कर्जे चुकाने में किया जाएगा। ठीक है, कुछ कर्जा भी तो चढ़ेगा कंपनी पे, उस पर भी तो चुकाने में किया जाएगा। गाइस कितना हिस्सा रिजर्व है, देखिए ola electric ipo में सेवेंटी फाइव परसेंट क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशंस के लिए, फिफ्टीन परसेंट देखा जाए तो नॉन इंस्टीट्यूशंस के लिए एंड टेन परसेंट हिस्सा रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए रिजर्व रखा गया है। गाइस कौन है रजिस्ट्रार और बुक रनिंग लीड मैनेजर? ठीक है, मैं आप लोगों को बता दूं कि ola electric इशू के लिए कोटक महिंद्रा है and Citi Citi Group Global Markets India है, बोफा है, B O F A BofA Securities India, Goldman Sachs है and Securities, Goldman Sachs Securities, Axis Capital, I C I C I Securities, S B I Capital Markets और B O B Capital Markets. Book running leader manager है ना ipo के लिए रजिस्ट्रार लिंक एंड टाइम इंडिया है। ठीक है गाइस कितना रेवेन्यू, मैं आपको लोग बता दूं कि दो हज़ार तेईस में कंपनी का जो ऑपरेशन से रेवेन्यू बढ़कर two thousand six hundred thirty point nine three crore रुपए हो गया है, जबकि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस में यह आंकड़ा three hundred seventy three point four two crore रुपए पे था। जून दो हज़ार तेईस क्वार्टर में ola electric कॉर्पोरेशन से revenue twelve hundred forty two point seventy five crore रुपये पे रहा है। इस कंपनी का नेट घाटा अगर बात की जाए तो नेट लॉस फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस में लगभग दोगुना होकर चौदह सौ बहत्तर करोड़ रुपये पे हो गया है एंड फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी two में यह seven hundred eighty four point one crore रुपये पे रहा था। गाइस देखिए अगर मैं बात करूँ कैसी है सेल्स, तो गाइस नवंबर दो हज़ार तेईस में ola electric ने थर्टी थाउजेंड यूनिट की बिक्री की थी। यह कंपनी की अब तक की सबसे अधिक बिक्री है एंड इसकी बाजार हिस्सेदारी थर्टी फाइव प्रतिशत हो चुकी है। इस कंपनी ने अपना पहला इलेक्ट्रिक स्कूटर अगस्त दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च किया था एंड दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में इसकी डिलीवरी शुरू की। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के बाद से ही कंपनी ने थ्री लाख से भी अधिक इलेक्ट्रिक व्हीकल बेचे हैं एंड अभी इसका पोर्टफोलियो में पाँच स्कूटर हैं। ठीक है गाइस कितनी वैल्यूएशन पे है नज़र रखने की, तो देखिए ola electric दो हज़ार चौबीस की शुरुआत में ही अपना पब्लिक इश्यू ला सकती है एंड कंपनी की नज़र अगले साल सेवन से लेकर एट अरब डॉलर की वैल्यूएशन पर है। गाइस ola electric ने अपने डी आर एच पी में कहा है कि इसे शुरू हुए अभी बहुत ज़्यादा वक्त नहीं हुआ है। कंपनी को अपने ऑपरेशन से घाटा है और नेगेटिव नेगेटिव कैश फ्लो भी है एंड निकट फ्यूचर में घाटा होना जारी रह सकता है। देखिए डिफके अगर देखा जाए तो डिफेक्ट्स और क्वालिटी इशू अब कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग टाइमलाइन को प्रभावित करते हैं एंड कंपनी के सामने कई जोखिम भी हैं और जो ओला गीगा फैक्ट्री में इसकी इन हाउस सेल मैन्युफैक्चरिंग क्षमता को मतलब उसमें बाधा खड़ी कर सकता है। ठीक है गाइस, तो ये तो हो गया, मैंने आपको पूरा का पूरा ओवरलुक दे दिया है आपको ola electric का। I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। कुछ भी डाउट हो तो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं या फिर आप खुद से चेक कर लीजिएगा न्यूज़ को और स्टडी करके then तभी इन्वेस्ट करिएगा। बाकी गाइस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना। Bye guys, thank you.